हेलो स्टूडेंट्स, class 11 का set theory कर रहे हैं। set theory में ये exercise 1.5 है। set theory इतना आसान है, सिर्फ आपको बताना है मुझे, इतना आसान है आप खुद कर लोगे। मैं सिर्फ मोटिवेट कर रहा हूं या आपको लाइन में पकड़ा रहा हूं। हर एक क्वेश्चन एक्सरसाइज का मैं नहीं करूंगा, जरूरत ही नहीं है मुझे करने के लिए, आप ही सफिशियंट हो। फिर भी इंट्रोडक्शन देने के लिए बात, ये क्वेश्चन है complement of a set. पहले ये बात सुन लीजिए, complement of a set. Complement of a set का मीनिंग क्या है ये एक्सप्लेन करता हूं। यूनिवर्सल सेट का मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन बात किया था। यूनिवर्सल सेट मतलब इस तरह समझाता हूं, u equal to एक नंबर क्वेश्चन में you set में 1 से 9 तक दिया हुआ है, ए सेट में जो भी है बी में सी में, ये तीनों ए बी सी तीनों यू का ही सबसेट है, यू से ही निकल के आता है। कहने मतलब ए बी सी का मालिक या गोडाउन यू है, इसको यूनिवर्सल सेट करते हैं। ये गोडाउन है, वहां से छोटा छोटा पैकेट है, ये छोटा छोटा पैकेट। उसी तरह यहां भी है, यूनिवर्सल सेट दिया है ए बी सी डी, मतलब बाकी नीचे जितना सेट होगा वो सब इसी का सबसेट होगा। Universal A B C D E F G following, ये सब कहाँ से universal set A B C D कहाँ तक दिया था? ए बी सी डी ये तो गलत लग रहा है, A B C D one two one point five exercise में A B C D E F G H universal set गलत लिखा था, A B C D E F G H ये है यूनिवर्सल सेट। इसके नीचे आप जितना भी सेट मैंने क्वेश्चन में दिया रहेगा वो सब इसी का सबसेट होगा, तो क्यों ना इसी से बात करता हूं। चलिए पहले लिखा हूं। रहा कॉम्प्लीमेंट सेट की बात, सॉल्यूशन में वहां यू लिखने में गड़बड़ लग रहा है, U equal to A B C D E F G H, ये यूनिवर्सल सेट है। मैं सिर्फ समझा देता हूं कैसे करना है। आंसर में एक नंबर का find the complement of the following set, A तो दिया ही हुआ है, A equal to A B C दिया हुआ है। This imply A complement का मतलब जो ए में है, मतलब ए का जो सब एलिमेंट है, ए का एलिमेंट में आपका ए बी सी है, इसका कॉम्प्लीमेंट में आप वो छोड़ के लिखिए, यूनिवर्सल सेट से लिखिए, लेकिन ये तीनों यही मत लिखिए। यह है कॉम्प्लीमेंट का मीनिंग। ए कॉम्प्लीमेंट माने ए नहीं, बी नहीं, सी नहीं, अच्छा तब क्या डी में जो बचा हुआ है वो सब D E F G H, ये ए का कॉम्प्लीमेंट। मान लीजिए दो नंबर में या बी क्वेश्चन दिया है डी ई एफ जी, तो हमें चाहिए बी का कॉम्प्लीमेंट, तो उसमें ये तीनों नहीं लिख के, ये सब जो है वो नहीं लिख के बाकी यूनिवर्सल सेट से लिखिए। ए लिखा, बी है इधर में नहीं तो बी लिखिए, सी भी लिखिए, डी भी लिखते हैं, ई यहाँ पे है, डी नहीं चाहिए, डी पहले बी में है तो उसका कॉम्प्लीमेंट में बी नहीं होगा, तो ये ए बी डी नहीं होगा, A B C, A B कहाँ गया, ए बी सी, बी में डी है नहीं लिखूंगा, ई है नहीं लिखूंगा, एफ है नहीं लिखूंगा, जी है नहीं लिखूंगा, एच लिखूंगा। ये कॉम्प्लीमेंट का मतलब जो है वो छोड़ के। इसके अलावा ए कॉम्प्लीमेंट को हम इस तरह से डिनोट कर सकते हैं, U minus A, B complement मतलब यूनिवर्सल माइनस बी। अब एक ही तो बात हुआ, ए बी सी यूनिवर्सल से ए बी सी हटा दो, जो बचेगा वो कॉम्प्लीमेंट है। तो दो तरीका बोलने का, ए कॉम्प्लीमेंट निकालो, यूनिवर्सल से ए माइनस कर दो, एक बात। दूसरा बात, दूसरा तरीका सोचने का, ए में जो है उसको छोड़ के बी वाला लिख दो, तो माइनस वाला कॉन्सेप्ट भी रहे, समझने वाला भी कॉन्सेप्ट रहे तो अच्छा होगा। ए बी सी डी, इसका कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, आप इजीली बता सकते हो इसका कॉम्प्लीमेंट क्या होगा। यही लिख देता हूँ, सी का कॉम्प्लीमेंट, भैया ए मत लिखना, A B C D E F G H तक है तो ए मत लिखना, बी सी नहीं लिखना, ए बी, या ऐसा समझो A B C D E F G H, ये था यूनिवर्सल सेट। सी का कॉम्प्लीमेंट चाहिए, ए हटाओ, सी हटाओ, ई भी हटाओ, जी भी हटाओ, ये रहा आपका कॉम्प्लीमेंट सेट का, सी का। उसी तरह डी में भी, डी का कॉम्प्लीमेंट, डी कॉम्प्लीमेंट माने ये सब नहीं लिखना है, यानी ए लिख बी सी, तो ए भी नहीं लिखना है, A B B C D E F नहीं, ई एफ जी भी नहीं, जी तो है ही नहीं, डी से इसमें जी है, जी लिखिए, और जी तो यहाँ जी भी नहीं लिखना है, बी लिखे, ए बी सी, ये तो यहाँ था, डी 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 लिखे, ई यहाँ नहीं है, ई लिखे, एफ एफ यहाँ है नहीं लिखूंगा, जी नहीं लिखूंगा, एच नहीं लिखूंगा, ये डी कॉम्प्लीमेंट हुआ। या थोड़ा भी कंफ्यूजन हो तो ऐसा करना भैया, यूनिवर्सल से बी डी कॉम्प्लीमेंट लिखना है तो यूनिवर्सल लिख दो, A B C D E F जी एच लिख दिए। डी का कॉम्प्लीमेंट चाहिए तो एफ हटा दो भाई, एफ हटा दो, जी हटा दो, ए भी हटा दो, एफ हटा दिए, जी हटा दिए, ए हटा दिए, एच भी हटा दो, ये बी सी डी ई इस तरह से इसमें रह जाता है। तो ये कॉम्प्लीमेंट बहुत आसान बात, और भी करके दिखाता हूँ कॉम्प्लीमेंट में और क्या बात है। यूनिवर्सल से वो माइनस कर देना है लिखने में। यहाँ यूनिवर्सल सेट वन टू वन से लेके नाइन तक, तो ए कॉम्प्लीमेंट ए तो दिया ही हुआ है, ए दिया हुआ है वन टू थ्री फोर, अच्छा लिख लेता हूँ वन टू थ्री फोर, ये ए है। दिस इम्प्लाई ए कॉम्प्लीमेंट को इस तरह भी समझना, यू माइनस ए, यू से वन टू थ्री फोर हटा दो, वन टू थ्री फोर हटा दो, रहा आपका five six seven eight nine, ये कॉम्प्लीमेंट ए का। बी का उसी तरह बी कॉम्प्लीमेंट, बी पहले लिख लूँ, बी लिखा हुआ है टू फोर सिक्स एट, टू फोर सिक्स एट, तो बी का कॉम्प्लीमेंट हमें यूनिवर्सल तक में ही दिमाग लगाना है। बी का कॉम्प्लीमेंट में ये छोड़ के क्या लिखूं, यूनिवर्सल वाला लिखूं, लिखता हूँ, लिखता हूँ ए टू नहीं, थ्री फोर नहीं, फाइव फिर सिक्स नहीं, सेवन फिर एट नहीं, नाइन। तो इस तरह से बी कॉम्प्लीमेंट भी हो जाता है। बहुत आसान तरीका, खाली आप भूल ना जाए इतना ही ध्यान रखना। B complement A union C का कॉम्प्लीमेंट, ए यूनियन सी का कॉम्प्लीमेंट, तो भैया ए यूनियन सी निकाल दो ना, ए और सी, ए और सी का कॉम्प्लीमेंट, सी कहाँ गया, ये सी और ये यूनियन, ये union, A union C bracket वाला लिख रहा हूँ, वन टू थ्री फोर ए लिख दिया, सी के साथ कंबाइन करना है, थ्री हो चुका, फोर हो चुका, फाइव सिक्स ये रहा। ये ए यूनियन सी हमने लिखा, इसका कॉम्प्लीमेंट चाहिए, कॉम्प्लीमेंट चाहिए तो यूनिवर्सल सेट से लिखिए, क्या लिखिए, वन मत, one two three four five six, one two three four five six हटा दो, सेवन एट नाइन ये हो गया। तो जो ब्रैकेट में है उसको पहले ब्रैकेट वाला काम कर लेंगे, फिर जो ऑपरेशन है वो करेंगे, कॉम्प्लीमेंट ऑपरेशन हो, यूनियन हो, जो भी हो। तो ए यूनियन बी, अच्छा ए कॉम्प्लीमेंट का, ए कॉम्प्लीमेंट तो अभी हमने निकाला वन टू थ्री फोर छोड़ के, तो होता क्या है वन टू थ्री फोर छोड़ के फाइव सिक्स सेवन एट नाइन, ये ए कॉम्प्लीमेंट। तो ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट मतलब five six seven eight nine का कॉम्प्लीमेंट। तो ये हटाओ यूनिवर्सल से, ये सब हटाओ, फाइव सिक्स सेवन एट यहाँ से हटा दो, फाइव सिक्स सेवन एट नाइन हट गया, बचा आपका वन टू थ्री फोर। मतलब क्या हुआ, कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट वापिस ए में आ जाता है, one two three four, ultimate A ही आया। <coughs> यहाँ समझाने का कोशिश है टेक्स्ट बुक का, कॉम्प्लीमेंट का complement is the original set. फिर से ये complete B minus C, negative भी डिफरेंस कर दूं क्या, B minus C, B minus C तो पहले लिख लो, अगर जरूरत पड़े तो टू फोर सिक्स एट लिख देना, minus C three four five six लिख देना। यहाँ इसी सेट को रखूंगा, इसका वाला मेंबर हटा के, <coughs> कहने का मतलब टू फोर सिक्स एट ही रखूंगा, ये हटा देना है, थ्री हटा दो, अच्छा है ही नहीं, फोर हटा दो, हटा दिए, फाइव है ही नहीं, सिक्स हटा दो, हटा दिए। तो ये हुआ आपका बी माइनस सी का वैल्यू टू कॉमा एट। इसका कॉम्प्लीमेंट चाहिए, कॉम्प्ली अच्छा यहाँ लिख देता हूँ, देयरफॉर बी माइनस सी का complement equal to two eight मत लिखना, वन टू नहीं लिखना, यह पूरा यूनिवर्सल लिख दो, one two three four five six seven eight nine पूरा लिख दो, टू आउट एट आउट। तो ये बी डिफरेंस सी का कॉम्प्लीमेंट यहाँ तक। नेक्स्ट क्वेश्चन लिख रहा हूं, taking the set of natural number as universal set, write down the complements of the following set. तीन नंबर में set of natural number universal set दिया है यहाँ पे, u equal to natural number n या equal to one two three four five, ये यूनिवर्सल सेट ये दिया हुआ है यूनिवर्सल सेट। इन सब का कॉम्प्लीमेंट निकालना है, find the complement of the following set. इसका complement direct A B C D सोचा था नाम देने के लिए, तो नहीं देके डायरेक्ट इसका कॉम्प्लीमेंट इक्वल टू, यहां कहा गया है एक्स इज एन इवेन, तो कॉम्प्लीमेंट में इवेन मत लिखो, मत लिखो भाई, ठीक है मत लिखो, तो ऐसा लिख देता है x, x belongs to natural number और एक्स इज इवेन नंबर, तो उसका उल्टा ऑड नंबर दे देते हैं। ओके, फिर x, x is an odd natural number, उसका कॉम्प्लीमेंट अगर लिखना हो ऑड है तो उसी तरह से यह शॉर्ट में आप इस लिख सकते हैं, नेचुरल नंबर वर्ड हो जाता है बड़ा, इससे अच्छा x belongs to natural number, sorry, या x is an odd natural number ऐसा लिख दो, x is an even natural number. Simply बात, x, x is a positive multiple of three, इसका कॉम्प्लीमेंट ऐसा लिखना x, अच्छा x बिलोंग्स टू नहीं होगा, x is multiple of three, x is not multiple of three.
माने multiple of three three six nine ये सब हटा के ऑल नेचुरल नंबर लिख दो। तो ये डॉट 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 है, यहाँ पे ऐसा लिखने में थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है, इसीलिए वर्ड में ही लिख दिया। ऑड का ऑड नहीं चाहिए तो इवेन वाला लिख दो, इवेन नहीं चाहिए तो ऑड वाला लिख दो। यहाँ दिया है इसका कॉम्प्लीमेंट देख लो, x, x is a prime number, ठीक है, एक्स, ये एक्स बिलोंग्स टू एन दे देना, x is composite number, prime का उल्टा composite number, composite number and और एक बात एक्स इक्वल टू वन भी, प्राइम नंबर में one is neither prime nor composite, तो पूरा सेट से अगर प्राइम हटा दिया जाए तो कंपोजिट बचेगा और ये वन भी बचेगा, इसलिए इसका कॉम्प्लीमेंट इसी वर्ड में ही लिख दिया, सेट बिल्डर फॉर्म में ही लिख दिया। नेक्स्ट बात था इसका कॉम्प्लीमेंट लिखना है तो x, x is a natural number, all right, x, x belongs to natural number, अच्छा natural number divisible by three and five, x is not divisible by three और नॉट डिविजिबल बाय फाइव। वहाँ था वो सब नंबर जो थ्री से भी डिवाइड जाएगा, फाइव से भी डिवाइड जाएगा, तो यहाँ दे दिया हूँ थ्री से भी नहीं जाएगा और फाइव से भी नहीं जाएगा। इसका कॉम्प्लीमेंट ये हो गया, ये complement x is a perfect square, यही लिख देता हूँ, कॉम्प्लीमेंट लिखना है या लिख देता हूँ x complement, simply x, x belongs to N, x is not a perfect square. Simply उसी तरह x, x is not a perfect cube, इसका सोल्यूशन निकालना है तो simply x, x belongs to natural number देना, x is not a perfect cube. यही सब बात यहाँ से देखिए, इसका कॉम्प्लीमेंट चाहिए तो यहाँ से x का वैल्यू निकलता है, फाइव से उधर गया एट तो थ्री, x इक्वल टू थ्री, वो नहीं चाहिए, x, x belongs to natural number, x नहीं चाहिए थ्री, थ्री छोड़ के। इसका complement x, x belongs to a five से यहाँ निकाल लेता हूँ, नाइन से फाइव गया फोर बाई टू, एक्स का वैल्यू टू आता है तो टू नहीं लिखना है, x belongs to N and x not equal to two, complement और क्या जो है वो नहीं लिखो। यहाँ दिया सेवन नंबर में एक्स, इसका कॉम्प्लीमेंट यही लिख देता हूँ, x such that x is या बिलोंग्स टू एन दे दीजिएगा, एक्स इज दूर में लिखूं X, x belongs to natural number दे दीजिएगा, फिर x यहाँ आता है, x का वैल्यू टू, तो लिखेंगे x not equal to two, बाकी सब ठीक है। रहा इलेवन नंबर क्वेश्चन का, इधर मिटा देता हूँ स्पेस के लिए, इसका कॉम्प्लीमेंट चाहिए, यही हो सकता है क्या, ये नाइन, यहाँ से मतलब बताता हूँ, ये निकलता है two x plus one greater than ten, तो two x is greater than nine, x is greater than nine by two. इसका कॉम्प्लीमेंट हम लोग लिखेंगे, ये मिटा दूँ, यही लिख देता हूँ। इसका कॉम्प्लीमेंट लिखेंगे x, no doubt x belongs to natural number and x is high, यहाँ पे क्या greater than nine by two लिखेंगे, लेस देन और equal to nine by two, क्योंकि यहाँ दिया है नाइन बाई टू से बड़ा, यहाँ nine by two और नाइन बाई टू इक्वलिटी नहीं दे सकते हैं, सॉरी नेचुरल नंबर का बात है इसलिए इक्वलिटी नहीं दूंगा, जस्ट अपोजिट इसका complement natural number two. Next question आपका, तो क्वेश्चन नंबर फोर, इसका पहले कर दो continue. Question number four, U equal to universal set में दिया हुआ है one two three four five nine तक, ए गिवन बी भी गिवन, वेरीफाई that, ये वेरीफाई हमें करना है। सॉल्यूशन देखिएगा, वेरीफाई करना है, ऐसा कर देता हूँ, लेफ्ट हैंड साइड एक नंबर का ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट इक्वल टू, पहले तो ए यूनियन बी भाई लिख लो, ए यूनियन बी यहाँ पे है two three four five six seven eight, सजा के लिखा हूँ, कंफ्यूजन ना हो। यूनियन मैंने सभी लिखना है, टू फोर सिक्स एट भी होना चाहिए, टू फोर सिक्स एट भी होना चाहिए, टू थ्री फाइव सेवन भी होना चाहिए, टू थ्री फाइव सेवन भी होना चाहिए। टू दोनों में रिपीट है, दो बार नहीं लिखेंगे। ये रहा ए यूनियन बी लिखा हूं, इसका कॉम्प्लीमेंट इक्वल टू, कॉम्प्लीमेंट इसमें यूनिवर्सल सेट ये वाला नाइन तक है, हाँ, इसमें जो सब है माने यूनिवर्सल सेट से ये सब आउट करके लिखिए, यानी ये मत लिखिए, तो क्या लिखिए वन, यूनिवर्सल सेट वन, टू नहीं थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नहीं नाइन, बस यही दो बचा यहाँ पे। लेफ्ट हैंड साइड का ये, राइट हैंड साइड का एक नंबर क्वेश्चन में बोला है A complement intersection B complement लिखो, तो भैया ए कॉम्प्लीमेंट पहले लिख लेते हैं, one two four six eight नहीं निकालना है, वन टू नहीं थ्री फोर नहीं फाइव सिक्स नहीं सेवन एट नहीं नाइन, टू फोर सिक्स एट चला गया नाइन तक। ये ए complement intersection ये तो ए का कॉम्प्लीमेंट लिख चुके, इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट टू थ्री फाइव सेवन नहीं होना चाहिए, वन टू नहीं, थ्री नहीं, फोर फाइव नहीं, सिक्स, यहाँ से देख रहा हूँ सेवन नहीं, एट नाइन, ये रहा ए, इन दोनों ने ये ए कॉम्प्लीमेंट और ये बी कॉम्प्लीमेंट, यही लिख देता हूँ। इन दोनों का common element, common element one one, all right, one three नहीं, फाइव नहीं है, सेवन नहीं है, नाइन है, ऑल राइट नाइन है। अल्टीमेट देखिए left hand side right hand side, ये वन कॉमा नाइन, ये वन कॉमा नाइन, तो हम लोग लिख देंगे hence A union B complement equal to A complement intersection B complement. ये वेरीफाइड नहीं प्रूव्ड, वेरीफाइड लिखो, प्रूव्ड मत लिखो, वेरीफाइड। इसका बात सुनना, इन सब ये सब कुछ थ्योरम है, डी मॉर्गन्स थ्योरम है कि ए यूनियन बी का complement equal to A complement intersection B complement होता है। और फिर उसी तरह उसका भी ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट मतलब एक माने ये इंटरसेक्शन यूनियन हो जाता है, यूनियन इंटरसेक्शन हो जाता है। ये डी मॉर्गन्स फॉर्मूला है, इसको प्रूफ भी करेंगे, अभी एक्सरसाइज कर रहा हूँ इसीलिए खाली तरीका सब सीख लो। एक नंबर में दोनों निकाल दिए, दोनों का एक ही आंसर आया, इसीलिए वेरीफाइड लिख दिए। ऑल राइट, बिल्कुल वही बात है। किसका नंबर, क्वेश्चन नंबर ये वन हो गया। टू में भी ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट, तो पहले ए इंटरसेक्शन बी देख लीजिए। ए इंटरसेक्शन बी में कॉमन क्या है, टू और कुछ भी नहीं, टू हो गया। ऑल राइट, इसके बाद A complement union B complement, A complement A intersection B का complement, sorry A intersection B, A intersection B two आया, इसका कॉम्प्लीमेंट माने यूनिवर्सल का सब लिखिए टू छोड़ के, वन टू नहीं, three four five six seven eight nine, ये ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट आया। Left hand side right hand side जो भी बोलो, अब उस साइड वाला निकालता हूँ, A complement union B complement. तो भैया ए कॉम्प्लीमेंट पहले लिख दो, टू फोर सिक्स एट हटा के वन टू नहीं थ्री फोर नहीं फाइव सिक्स नहीं सेवन एट नहीं नाइन, मैंने टू फोर सिक्स एट हटा दिया यूनिवर्सल से, वन थ्री फाइव सेवन नाइन आया, इसका ए का कॉम्प्लीमेंट ये यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट, अब बी का कॉम्प्लीमेंट बी का complement two three five seven है, वन टू नहीं, थ्री भी नहीं, फोर फाइव नहीं, सिक्स सेवन नहीं, एट नाइन। अब इन दोनों का ये लेफ्ट हैंड साइड हमने कर चुका था, राइट हैंड साइड यूनियन कर रहा हूँ, वन थ्री One three four five serially लिख रहा हूँ, सिक्स सेवन एट नाइन, माने सभी को एक साथ ऐसा भी लिख सकते हैं आप, one three five seven nine comma four six eight इस तरह से। तो नाइन ये यूनियन तो अलग से निकाल लिए। अब देख लो भाई ये दोनों बिल्कुल एक है या गलत है। One three four five, one three four five, six seven eight nine, six seven eight nine. Therefore या हेंस ऐसा लिख सकते हैं, ए इंटरसेक्शन बी का complement equal to A complement union B complement, verified not proved, verified. Proof अगले वीडियो में करूंगा, इसका एक्सरसाइज आज कंप्लीट कर लूं, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर फोर बहुत आसान है, बहुत इजी से लिखिए, कोई इसमें ज़्यादा टाइम की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद रिलेशन फंक्शन शुरू कर दूंगा। इस अच्छा चलिए नेक्स्ट बात क्या, draw appropriate Venn diagram each of the following बात। इनफैक्ट मैंने अभी तक वेन डायग्राम के बारे में बात ही नहीं किया हूँ। मैं सोचता हूँ पहले एक्सरसाइज कर लूँ, फिर अपना मैं जो दूंगा वो मैंने जो जो देना चाहिए full full course full package ऐसा समझो वो करूँगा। तो ये अप्रोप्रिएट वेन डायग्राम फिलहाल अभी इस तरह से सिखा देता हूँ। वेन डायग्राम में दो सेट के बारे में ऐसा दो सेट वेन डायग्राम, ऐसा दो सेट, ये राउंड राउंड यूज करके वेन डायग्राम में शो किया जाता है। वेन डायग्राम का शो का मतलब इस तरह से यूनियन इंटरसेक्शन निकालते हैं ना। <coughs> तो मान लीजिए ए सेट में one two one two three four five, B set है टू फोर सिक्स एट, ये सब। तो <coughs> वेन डायग्राम में इसको शो करना है तो कॉमन क्या है देख लो भाई, टू कॉमन है, फोर कॉमन है, तो ये कॉमन में आएगा टू फोर। ये ए सेट, ये बी सेट। ए में वन नहीं लिखे हैं, वन टू लिखा जा चुका है, थ्री ऊपर नीचे कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, फोर नहीं फाइव। कहने का मतलब इस फिगर में ए सेट में one two three four five था, one two three four five आ गया। बी सेट में टू फोर आ चुका है, सिक्स एट लिख दीजिए। तो ये सब तरीका है कुछ वेन डायग्राम के बारे में डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। ये क्वेश्चन वेन डायग्राम से बस स्टार्टिंग एक तो कॉन्सेप्ट दे रहा हूं आप लोग को। सॉल्यूशन में ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट ऐसा एक पहले बॉक्स बनाए, ये बॉक्स यूनिवर्सल सेट है, यहाँ तो लिखा हुआ नहीं है, कोई भी बात नहीं, यूनिवर्सल सेट क्या है, उसमें से दो ऐसा करें, एक नंबर का A union B, A union B माने तो पूरा हो गया, पूरा ये रहा ए यूनियन बी, इसके बाद अगर चाहे हम लोग इसका कॉम्प्लीमेंट चाहिए, ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट चाहिए, मतलब ये सब नहीं चाहिए, तब ऐसा दाग दो, ये सब ए यूनियन बी में जितना है उसको हटा के बाकी काम कीजिए। ये रहा, ये हो गया ए यूनियन बी या ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट। ऑल राइट, एक नंबर बात। दो नंबर बात, यहाँ उसी तरह ए बी करूँगा, ये ए कॉम्प्लीमेंट पहले शो करो, इसमें ए कॉम्प्लीमेंट, ये ए सेट है, ये बी सेट है, ए का कॉम्प्लीमेंट ये जाएगा, ए छोड़ के बिना ए वाला पोर्शन, बी से यहाँ कोई कनेक्शन नहीं है, कॉमा फिर से एक बार कर दूं ए बी, ये हमने ड्रॉ किया है ए कॉम्प्लीमेंट का वेन डायग्राम। यहाँ बी कॉम्प्लीमेंट का करूंगा, बी कॉम्प्लीमेंट मैंने बी वाला एरिया छोड़ के चारों तरफ का एरिया बाकी जो बचा हुआ है, ये हुआ बी कॉम्प्लीमेंट। हमें चाहिए A intersection B complement, A intersection B, oh sorry, A complement intersection B complement. Venn diagram में, वेन डायग्राम में इंटरसेक्शन इसका और इसका इंटरसेक्शन, इसमें ए छोड़ के पूरा जगह बुक है, इसमें बी छोड़ के पूरा जगह बुक है, तो बचा क्या अब ये सब हटा के उसका कॉम्प्लीमेंट करना, माने ये कॉम्प्लीमेंट, ये कॉम्प्लीमेंट, इंटरसेक्शन, इन दोनों में कॉमन जगह कौन सा है, यहाँ ए नहीं है, यहाँ बी नहीं है, तो कॉमन जगह है कौन सा, ए बी, कॉमन जगह ए भी नहीं है, बी भी नहीं है। समझाने का कोशिश है टेक्स्ट बुक का यहाँ पे कि भैया आप ए यूनियन बी का कॉम्प्लीमेंट निकालो या ए कॉम्प्लीमेंट बी कॉम्प्लीमेंट का इंटरसेक्शन निकालो, दोनों सेम फिगर होगा। इस तरह से वेन डायग्राम से भी प्रूफ कर, कर सकते हैं हम लोग। दूसरा दिखाता हूँ, अब वेन डायग्राम का क्लियर कॉन्सेप्ट इस क्लास के बाद कर दूंगा वो। यहाँ फिर यही ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट, दो नंबर ए बी, ये यूनिवर्सल सेट यहाँ है नहीं, फिर भी बना दीजिएगा। A intersection B, A intersection B का मतलब हुआ कॉमन जगह जो है वो वाला, उसका कॉम्प्लीमेंट ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट, मतलब ये जगह छोड़ के बाकी सब दे दो, सॉरी सिर्फ ये जगह ये ब्लॉक था, इसका कॉम्प्लीमेंट वो आउट रहेगा। ये हो गया ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट। अब चाहिए हमें वो राइट हैंड साइड, ये राइट हैंड साइड नहीं, four number, A complement union B complement. ठीक है, यहाँ ऐसा लिखता हूँ, ये ए वाला सेट, ये बी वाला सेट, ए कॉम्प्लीमेंट उसी तरह ए का खाली छोड़ के बाकी पूरा पोर्शन रेडी, ये रहा ए कॉम्प्लीमेंट। उसी तरह यहाँ बनाऊंगा बी कॉम्प्लीमेंट, वन ए, ए ये बी, बी का कॉम्प्लीमेंट, बी का जगह छोड़ के बाकी सब पूरा एरिया बी का कॉम्प्लीमेंट, ये मीनिंग हुआ। हमें चाहिए क्या, A complement union B complement, ये ए सेट ये बी सेट, यूनियन, इन दोनों को यूनियन अगर किया जाए तो यहाँ सिर्फ ए छूटा हुआ है, यहाँ बी छूटा हुआ है। यहाँ जब ए छोड़ते वक्त, जब बी छोड़ते वक्त, जब बी छोड़े थे, ये बी छोड़ दिया, बी छोड़ दिया, बी छोड़ दिया, हाँ ए छोड़ दिया, ए छोड़ दिया। अब इन दोनों को अगर यूनियन करूं, union A complement union B complement, ये छोड़ा हुआ जगह सबको अगर कंबाइन करूं तो पहले ये सोचो भाई, यहाँ ये वाला पोर्शन यहाँ भी छूटा हुआ है, ये वाला पोर्शन यहाँ भी छूटा हुआ है, बाकी पोर्शन यहाँ खाली है लेकिन ए भर गया। इन दोनों का इन यूनियन अगर किया जाए तो सिर्फ ये छोड़ के बाकी पूरा जगह ये आपका ले लेगा, सॉरी इंटरसेक्शन वाला पोर्शन छोड़ के। इस तरह से इन दोनों का सेम आता है। ये समझाने का कोशिश किया। अब वेन डायग्राम में बना के देखो, इसका इक्वल ये है, इसका इक्वल ये है। वेन डायग्राम और क्लियर से करूंगा, अभी एक्सरसाइज करने के चक्कर में ये सब दिखा रहा हूं। इसी थ्योरम को, माने थ्योरम ही है डी मॉर्गन थ्योरम, इसका प्रूफ वेरीफाई करके किया, माने एलिमेंट वगैरह लेके, दूसरा वेन डायग्राम से हम लोग कर रहे हैं। तो वेन डायग्राम चलो भाई इतना ही हटा देता हूँ इसको। फिर रहा एक्सरसाइज में let U be the set of all triangles, माने एक प्लेन में जितना ट्रायंगल है सब, बहुत सारा ट्रायंगल है, ऐसा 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 सब ट्रायंगल है, हर एक ट्रायंगल है, इक्विलेटरल है, आइसोसेलेस है, स्केलेन ट्रायंगल है, ये सब पूरा बोर्ड में ये यू बी द सेट, ये यू सेट का सेट का मेंबर सब है। अच्छा, अब बोला A is a set of all triangles with at least one angle different from 60. A जो है, ए में वही सब सेट है जिसमें कम से कम एक एंगल 60 नहीं होना चाहिए।
At least one angle different from 60, ऐसा बात, ये 90 चलिए हो सकता है, ये 60 हो सकता है, ये 30 हो सकता है। हमारा बात है A is a set of triangles with at least one angle different from 60, नहीं कम से कम एक एंगल 60 नहीं होना चाहिए। हाँ जी नहीं है, ये 60 नहीं है, ये 60 नहीं है, ये 60 है, ऐसा भी तो हो सकता है। ये भी 60 नहीं, कोई भी 60 नहीं, माने ए सेट में दिया है वो ट्रायंगल ए सेट में नहीं है जिसमें सभी 60 हो। वही बात बताया, if A is the set of all triangles with at least one angle different from 60, कम से कम ए में जितना ट्रायंगल है, ए पूरा सेट बोर्ड हुआ, उसमें हर एक ट्रायंगल में कम से कम एक 60 से अलग एंगल होना चाहिए, तो उसका कॉम्प्लीमेंट, अरे ए में सब एंगल ही 60 डिग्री होना चाहिए। बोला है at least one angle different from 60, answer लिखेंगे हम लोग A equal to set of all equilateral triangle, बस हो गया ए कॉम्प्लीमेंट। अगर ऐसा लिखूंगा तो लिखूंगा, अगर सेट बिल्डर फॉर्म में चाहिए तो X, X is the set of all, X is, X is an equilateral triangle. तो जस्ट ऑपोजिट बात लिख रहा था, इंग्लिश में बोलता है ना नेगेटिव बनाओ, तो वही बात है, इस सेट का नेगेटिव बना दो, ऑपोजिट बना दो, कॉम्प्लीमेंट मतलब उसको पूरा करने वाला यूनिवर्सल से हटा के, ये हटा दिए, ये भी मिटा दिए। देखिए बात भाई, वेन डायग्राम का बहुत जरूरी बात है, लेकिन कोर्स तो कंप्लीट कर लूँ। यहाँ सिंपली बात, ए यूनियन ए कॉम्प्लीमेंट, अरे भाई ए में जो था और ए में जो नहीं है वो सब अगर मिला दिया जाए तो यूनिवर्सल सेट होगा। कॉम्प्लीमेंट का बात हमेशा तभी होगा जब एक यूनिवर्सल सेट है। विदाउट यूनिवर्सल सेट आप यूनियन इंटरसेक्शन डिफरेंस कर सकते हैं। कॉम्प्लीमेंट का बात है यूनिवर्सल सेट से रिलेटेड। कॉम्प्लीमेंट का बात है, कॉम्प्लीमेंट में ए में 1 2 3 4 दिया हुआ है तो उसका कॉम्प्लीमेंट लिखो, का मतलब हुआ 1 2 3 4 मत लिखो। अरे भाई मत लिखे तो क्या लिखे, अरे यूनिवर्सल सेट देख वहां से लिख, ये है मतलब। तो ए जितना एलिमेंट था, था कॉम्प्लीमेंट में वो ए वाला एलिमेंट नहीं है, दूसरा है, माने ए का एलिमेंट और बिना ए का एलिमेंट मिलके यूनिवर्सल सेट, ये fill in the blank. Phi dash ध्यान देना, यू कॉम्प्लीमेंट, तो यू को यू से ही अगर घटा दिया जाए तो फाई होगा। अब फाई का कॉम्प्लीमेंट कुछ है ही नहीं, उसका उल्टा पूरे गोडाउन होगा। तो ये बात, ये फाई कॉम्प्लीमेंट माने हो गया आपका यू, इसको ऐसा कर सकते हैं phi complement intersection A equal to phi complement माने यू इंटरसेक्शन ए। अरे यू तो बड़ा स्टोर है, उसमें से ए छोटा, ए कॉमन, अल्टीमेट ए ही रहेगा।
यहाँ ए इंटरसेक्शन ए कॉम्प्लीमेंट, इन दोनों में तो इम्पॉसिबल है एक भी एलिमेंट कॉमन होना, इसीलिए इसका इंटरसेक्शन इज फाई। <coughs> ये कर चुके थे ना, फाई डैश इज यूनियन, यहाँ ए सेट हुआ, माने फाई का कॉम्प्लीमेंट यूनियन यूनिवर्सल, यूनिवर्सल के साथ ए इंटरसेक्ट करेंगे, कॉम्प्लीमेंट अल्टीमेट ए आएगा। यहाँ था ये क्या question number U complement, universal complement माने फाई इंटरसेक्शन ए। अरे फाई में खुद ही कुछ नहीं है बेचारा, तो वो फिर किससे इंटरसेक्ट करेगा, अल्टीमेट फाई। तो ये कुछ एक्सरसाइज में हमने जितना क्वेश्चन था कर लिया। अभी यूज ऑफ वर्ड प्रॉब्लम सब है, वर्ड प्रॉब्लम भी कर दूंगा, इसके बाद वेन डायग्राम के बारे में बात करूंगा, नहीं तो पहले वेन डायग्राम के बारे में बात कर लूंगा, फिर वो कर लूंगा। आप प्लीज़ लाइक करें, कमेंट, कमेंट भाई प्लीज़ जरूर करना। पढ़ाई मैं रेगुलर दूंगा, मेरा वीडियो आप शुरू से देखो, जैसे मैं अपना कोचिंग में पढ़ाता हूं उसी तरह से बना रहा हूं, बट सीरियली आपका होना चाहिए। Thank you.